नई सुभा के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया मजीद मालुमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब किजिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.naysubha.org naisubeh.org आज हम बनाना सीखेंगे खीर खीर बनाने के लिए जो अजज़ा हमें दरकार हैं वो ये हैं दूद धाई से तीन लिटर चावल आधा पाओ चीनी आधा पाओ गार्णिश के लिए बदाम पिस्ते कटे हुए तरकीब सबसे पहले दूद को खुले मुगे बटन में उबाल ले इसके बाद चावलो को अलग बटन में उबाल ले उपले हुए चावलो को ब्लेंडर में ब्लेंड कर ले फिर चाबलो को दूद में आइस्ता आइस्ता शामिल करें अब इसमें मुसलसल चमचा चलाते रहें यहां तक कि दूद गाढ़ा होना शुरू हो जाए अब इसमें चीनी शामिल कर दें और फिर पकाते रहें अब आप कांच की एक प्लेट लें और जो जम जाब दूद में चला रहे हैं उससे थोड़ा से दूद इस प्लेट में डालें अब चंड सेकेंड्स गुज़र जाने के बाद आप प्लेट को टेड़ा करके देखें कि ये दूद इसमें से गिर तो नहीं रहा अगर ये दूद गिर रहा है तो आप समझें कि इसे मजीद पकाना है और अगर ये जम जाए तो आप समझें कि आपकी खीर तयार है जब आप देखें कि आपकी खीर तयार है तो आप इसको किसी अच्छे से बाउल में निकालने और कटे हुए बदाम विष्टे इसके उपर स्प्रिंकल कर दें अब इसे रोम टेंपरेचर पर एक घंडे तक छोड़ दें और फिर इसे धंडा करने फ्रिज में रख दें अब आपकी खीर तयार है अब आप इसे खा लें आज के लिए इतना ही मिलेंगे नई रसुपी के साथ तब तक के लिए अल्ला हाफिज ये मालमाती मवाद नई सुभा की जानब से पेश किया गया अपनी आरा के इज़ार के लिए कॉमेंट कीजिए या डिस्क्रिप्शन में दिये गए राप्ते के जराए इस्तमाल कीजिए